जहें हिन दोस्तों आप सभी का गानाओ तक रोजगारी स्टडी पर बहुत बहुत स्वागत है तो फ्रेंट्स कैसे आप सभी उम्मीद करता हूँ, आप सभी अच्छे होंगा, अच्छे सपनी प्रिपेशन कर रहे होंगे तो फ्रेंट जैसा कि आप से भी आपर देख पा रहा हूंगे एक्जाम से पहले सभी छात्रों के लिए बहुत मैथपूर्ण सूचना है जल्दवाजी में आप भी जो है ये गलती मत कर देना और कैसे छात्रों का यापर एक्जाम में एंट्री नहीं होने वाला है सारे डेट पर अवगत करा दूँ देखे जो आइडिया आपने फॉर्म फिल्म बढ़ते समय यहाँ पर मेंसन किया है वो आइडिया आपको एक्जाम सेंटर पर ले जानी है तो ध्यान लखे एक आपको फोटू ले करके जाना है एक आपको ओरिजिनल अपना पैचान पत्र आपने चिपका करके ले जाएं फोटू आपका करंट का भी चलेगा जो आपने फॉर्म बढ़ते समय लगाया था वो भी चलेगा तो दौनों यहाँ पर एक्सेप्ट किये जाएंगे तो आप बिल्कुल यहाँ पर चिंता ना करें अब देखे फ्रेंट सबसे मैं जो बात है वो य चातर जो है यह भी नहीं जानते कि 120 का एक्जाम 120 प्रिशन आपके एक्जाम में आने वाले हैं और यहाँ पर देखे कुछ केंडिडेट के आपर अभी भी कमेंट आ रहे थे कि नेगटिव मार्किंग है या नहीं तो देखे आपर कोई भी नेगटिव मार्किंग आपकी न आप सभी प्रिशनों के जवाब दें तो कि आप सभी देख पार होंगे यहाँ पर जो है कोई भी नेगटिव मार्किंग नहीं है तो इससे आपका जो है नॉर्मेलाजेशन में कोई फरक नहीं पढ़ने वाला है तो यह तो हो गया आपका एक्जाम को ले करके अब देखे इसके फ्रेंड्स बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जो पहली बार एक्जाम देने जा रहे हैं उनके लिए भी यहाँ पर बता दूँ जितने भी छात्रों का ID जो आपने ID mention किया है जो आप ID लेकर के जा रहे हैं आपके admit card के according आपका date of worth होना चाहिए यह आपका date of worth सहम नहीं है ID ID में और आपके admit card में तो आपको क्या होगा gate पर ही परिक्षा देने से रोग दिया जाएगा तो जितने भी छात्र यहाँ पर जो है मैंने इससे पहले आपको एक hint दी थी आदर cards में आपको जो date of worth गल्थ हो गया उन छात्रों को सभी को मैंने एक hint दी थी उसके according वो छात्र जो है exam में previous कर सकते हैं तो मैं आप फिर से उसको यहाँ पर जो है दोराना नहीं चाहूंगा क्योंकि बार बार जो है आपको इस direction में ले जाने के लिए मैं आपर नहीं कहूंगा तो जो चात्र जिनोंने उस video को देख लिया होगा उन्होंने अपना date of worth यदि उनका गल्थ ह होगा तो बिल्कुल सही करा लिया होगा अब देखे जिन भी छात्रों का आने वाली सिफ्ट में एक्जाम है तो उनको भी बहुत-बहुत सुबकाम नहीं और जिनका कल्या एक्जाम है उनको भी एक्जाम से पहले बहुत-बहुत सुबकाम नहीं अब देखे जो चात्र पह पहले आपको बायोमेटरिक कराना होगा सभी को तो बिना बायोमेटरिक के कोई भी केंडिडेट यहाँ पर नहीं रहेगा अन्यता आपका जो है एक्जाम केंसिल कर दिया जाएगा बाद में तो यह आप सभी कहा पर ध्यान लटना है आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आपको बायोमेट्रिक कराना है उसके बाद friends देखे exam start होने से पहले जैसे आप computer बैठेंगे तो वहाँ पर login करेंगे आप password डाल करके वह आपको सब बता दिये जाएगा exam center पर देखे उससे पहले exam start होने से पहले आपका दो से चार परिशन का आपको पहले mock test देना पड़ेगा यह आप से भी कोई ध्यान लगना है आप से भी उस mock test में ध्यान लगना की timing जो होगा उसका कम होगा और उसमें लगबग 4-5 परिशन आपको मिलेंगे mock test में तो उसे आप जल अबंड जो हैं पहले करना चाहेंगे कुछ आट्र ऐसे होंगे जो आपका js00ज पहले करना चाहेंगे तो देखें हाप ड़ाबक पर आपको खरें यहां पर mock test open नहीं हो रहा है, कोई error की वज़े से जो है, करने था मैं आप सभी को दिखा देता, तो उम्मीद करता हूँ friends, यह सारी जानकारी आप सभी को देनी थी, ID साथ में ले करके जाएं, अपना photo साथ में ले करके जाएं, तो यह यह चीजें आपने जो है, जरूर साथ में ले करके जाएं, यह सारी गलतियों से आप सभी को बचना है, जो भी मैंने आप सभी को बताया है, जल्दवाजी में आप यह गलती कर जाते हैं, तो यह सारी डेटेल आप सभी को देनी थी, उम्मीद करता हूँ friends, और जितने भी चातर एक्जाम देने जा रहे हैं, सभी को best of luck, एक्जाम की बहुत-बहुत सुबकाम ना है, तो यह सारी डेटेल आप सभी को देनी थी, तो मिलते हैं friends, नेस्ट वीडियो में तब तक लिए सभी को जैहन बंदे मात्रम